अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बड़े मज़ेदार से अचार गोश्त की रेसिपी। आज मैं बना रही हूँ अपने किचन में अचार गोश्त की रेसिपी, तो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि मैं कैसे बनाती हूँ। ये हमने स्पाइसेस लिए हैं, ये सौंफ लिया है हमने वन टीस्पून और ज़ीरा लिया है वन टीस्पून, काली मिर्च kalonji ली है वन टीस्पून, भर के लाल पिसी हुई मिर्च ली है डेढ़ टी स्पून और haldi ली है half tspon, dhaniya लिया है, गरम मसाला लिया है। अच्छा, ये गरम मसाला मुझे पीसना था, मैं भूल गई थी, तो इसलिए मैंने साबुत ही मसाले मिक्स कर लिए थे। सारे मसाले मिक्स कर लिए थे हमने, इसमें नमक ही इसमें ही ऐड कर लिया था मैंने और ये सारे स्पाइसेस एक साथ मिक्स कर लिए हैं मैंने। अब मैं दही में मैरिनेट इसको गोश्त को मैरिनेट करूँगी। हमने बीफ का गोश्त लिया है, हाँ डेढ़ पाव बीफ लिया था मैंने और दही ली है मैंने हाफ प्याली, वन प्याली दही ली है। अब ये हमने दो जगह स्पाइसेस कर लिए हैं। ये मैंने हरी मिर्चें भरने के लिए स्पाइस रखे थे, इसमें अब नींबू ऐड करूँगी मैं हाफ। बहुत मज़ेदार जायकेदार सालन बनता है इस तरीके से। मेरी रेसिपी से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जो मेरे चैनल पर नए हैं मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों तक बासानी पहुंच सके। और फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ज़रूर लाइक किया करें मेरी वीडियोस देखकर ताकि मुझे अप्रिसिएशन मिले और मैं आप लोगों के लिए इसी तरह नई नई रेसिपीज़ बनाती रहूँ, दिखाती रहूँ आप लोगों को कि मेरे मैं कैसे रेसिपीज़ बनाती हूँ और आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँ। ये अब हमने दही लिया है, ये ये एक प्याली मैंने दही लिया था। अब इसमें सारे स्पाइसेस मैं इसमें ऐड कर लूँगी। ये झटपट जल्दी से बन जाने वाली रेसिपी है, इसमें कोई ज़्यादा मसले नहीं है, कोई ज़्यादा चीज़ें नहीं ऐड होती, बस यही स्पाइसेस इसमें जाते हैं। इसी में अब गोश्त डाल लेंगे हम मैरिनेट करने के लिए। ना ही इसमें मैं प्याज ऐड करती हूँ, ना ही मैं लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करती हूँ। बहुत से लोग लहसुन अदरक डालना चाह चाहें तो डाल सकते हैं और डालते भी हैं बहुत से लोग। मैं सिर्फ अदरक गार्निश करूँगी ऊपर से बारीक बारीक कट करके। अगर अदरक लहसुन का पेस्ट डालना चाहें तो इस स्टेज पे इसी में ऐड कर सकते हैं। ये मैंने अच्छे से गोश्त मैरिनेट करके रख दिया है। अब इसको मैं एक तरफ मैरिनेट करके एक तरफ रख दूँगी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी रेसिपी से, बहुत जायकेदार मज़ेदार बनता है और कोई इतना चूल्हे के पास खड़े नहीं रहना पड़ता, जल्दी से झटपट खुद ही बन जाता है। ये मैंने नमक इसे थोड़ा सा उसमें मसाले में ऐड किया था और थोड़ा सा इसमें भी नमक ऐड किया है मैंने। अपने टेस्ट के हिसाब से आप टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं।
अब ये हम मिर्चें भर लेंगे। ये हमने मसाला बिल्कुल रेडी कर लिया था, इस पर पानी भी थोड़ा सा ऐड किया था। और ये अब हरी मिर्ची लिए मैंने चार अदद, इसमें ऐड मसाला ऐड कर लेंगे अब। चार हरी मिर्ची मेरे पास छोटी थी, अगर आपके पास बड़ी हो तो आप बड़ी भी ले सकते हैं। बड़ी हरी मिर्चें ज़्यादा अच्छी लगती हैं, मेरे पास छोटी थी तो इसलिए मैंने छोटी ले ली। ये हमने tematr लिए थे, चार अदद tematr लिए थे हमने इसमें। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। ये जो थोड़ा मसाला बचा था मैंने ये सारा गोश्त में ही डाल दिया था मसाला। ये हमने देखे हरा धनिया कट कर लिया है, बारीक बारीक नींबू है, हरे मिर्चें हैं और अदरक बारीक बारीक कट कर ली है। ये हमने टू स्पून भर के ऑयल लिया है। हमने tematr का पेस्ट बना लिया था, अब हम इसमें tematr का पेस्ट डाल देंगे। थोड़ी देर इसको अच्छे से पकाएंगे, उसके बाद इसमें मैरिनेट किया हुआ गोश्त सारा ऐड कर देंगे और करीबन इसको आधे घंटे तक हम पकाएंगे गोश्त गलने तक। हम थोड़ी सी देर इसको पकाएंगे तेज़ आंच पे। ये हमारे tematr पक रहे हैं। अब इसी में हम गोश्त ऐड कर देंगे सारा। आधे घंटे तक इसको पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि यार गोश्त अच्छे से गल जाए। और गोश्त बहुत अच्छा गल गया था, बिल्कुल ऐसे ही टूट रहा था गोश्त, इतना अच्छे से गल गया था। कोई मुश्किल रेसिपी नहीं है, झटपट बन जाती है जल्दी से। अब ये मैं इसको छोड़ दूंगी, ये खुद ही चूल्हे पे पकता रहेगा। गर्मी में कोई इतनी देर खड़े हो, होकर नहीं पकाने की डिश है कि इतनी देर चूल्हे के पास खड़े रहें कर, होकर पकाएं। अभी गोश्त पकता रहेगा खुद ही, जब तक गल जाएगा गोश्त जब तक पकता रहेगा। ये गोश्त गल गया था करीबन आधे घंटे के बाद मैंने चेक किया था तो गोश्त अच्छे से गल गया था, मसाला भी खुश्क हो गया था, पानी ड्राई हो गया था, ऑयल ऊपर आ गया था। अभी मैं इसको भून लूँगी। भूनने के बाद अच्छा से इसमें थोड़ी सी ग्रेवी डालूँगी, पानी डालूँगी थोड़ा सा, जितनी आप लोगों को ग्रेवी रखनी है। अब ये थोड़ी सी ग्रेवी रखूँगी मैं, क्योंकि अभी इसमें हरी मिर्ची और हरा मसाला सारा ऐड करके उसके बाद भी थोड़ी सी देर पकाएंगे ताकि अच्छी सी खुशबू हो जाए हरे मसालों की।
अभी हम हरी मिर्चें रख देंगे इसमें। बाकी अदरक, हरा धनिया सब चीज़ इसमें ही गार्निश कर देंगे और मंदी आंच पे छोड़ देंगे बिल्कुल लो फ्लेम करके इसका, ताकि हरे मसाले के जो हमने ये डाले हैं इसमें अच्छी सी इसमें खुशबू हो जाए। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। I hope के पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, एक लाइक ज़रूर की, कीजिएगा ताकि मेरी हर अच्छी लगे आप लोगों को वीडियो। और जो नए हैं मेरे चैनल पे वो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने नई वाली आने वाली वीडियो आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। देखिए हमारा बिल्कुल अचार गोश्त बिल्कुल रेडी है और कितना दिखने में मज़ेदार स्पाइसी अच्छा सा लग रहा है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप लोग मेरी रेसिपी से। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह के अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।